हेलो स्टूडेंट, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? आज की तारीख है 15 January 2024। आज के करंट अफेयर क्वेश्चन में आप सभी का स्वागत है। आज के करंट अफेयर क्वेश्चन यानी कि 10 प्रश्न जो Kumar Gaurav sir के करंट अफेयर से लिए जाते हैं, इसको कंप्लीट करेंगे। फिर इसके बाद हम 40 करंट क्वेश्चन और देखेंगे, ठीक है, जो कि कुछ पुराने हैं, लेकिन आप सभी को पता है कि आने वाला एग्जाम जैसे R O R U P P S C, U P police, Haryana में भी वैकेंसी आई हुई है और आपका बिहार में भी आया हुआ है, तो इन सभी के लिए जो है हम पुराने क्वेश्चन को भी रिवीजन करते चलेंगे साथ साथ में, ताकि हमारी रेगुलरिटी बनी रहे, ठीक है। तो बस सबसे पहले देखेंगे आज के करंट अफेयर को, फिर जो है 40 करंट अफेयर क्वेश्चन को रिवीजन करेंगे। तो कोशिश करेंगे जल्दी जल्दी बोले, अगर कुछ गड़बड़ हो जाए तो प्लीज़ क्षमा करें, क्योंकि हम सोच रहे हैं कि आधे घंटे के अंदर जो है हम 50 क्वेश्चन यानी कि 10 करंट आज का और बाकी के 40 करंट जो पुराने हैं कुछ उसको भी रिवीजन करें 30 मिनट के अंदर, ठीक है। और जो ये 10 current affair question Kumar Gaurav sir के करंट अफेयर से लिया गया है, इसमें हम एक्सप्लेनेशन पूरी तरह से आपको दे देंगे, लेकिन इसमें Lallantop क्वेश्चन नहीं लगाया है क्योंकि मुझे थोड़ा काम है, इसलिए मैंने 40 क्वेश्चन कल रात में ही रेडी कर लिया था और बाकी के आज जो है मॉर्निंग का आज ही मॉर्निंग ही रेडी किया है, ठीक है। तो बस चलिए 10 करंट अफेयर क्वेश्चन देख लेते हैं सबसे पहले। तो पहला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में भारत और जापान तटरक्षकों ने संयुक्त अभ्यास सहयोग काइजिन का आयोजन कहाँ किया है? तो भारत और जापान तटरक्षकों ने संयुक्त अभ्यास सहयोग काइजिन का आयोजन कहाँ पर किया है? तो इसको किया है चेन्नई में, ठीक है। इसके बारे में पूरी व्याख्या देख लेते हैं। तो सहयोग काइजिन अभ्यास इस किसके बीच होता है? तो भारत और इंडिया के बीच, सॉरी भारत और जापान के बीच में होता है। ये तटरक्षक अभ्यास का अगर पूछे कौन सा क्रम है तो ये 20वां क्रम है। यह अभ्यास कहाँ पे हो रहा है? तो काइजिन सहयोग काइजिन का अभ्यास जो है यह चेन्नई तट पर हो रहा है, यानी बंगाल की खाड़ी के साइड, यानी कि आप देख सकते हैं इस तरह से भारत का जो है पूर्वी भाग होता है, ये भारत का पश्चिमी भाग है, ये भारत का पूर्वी भाग है, तो हो जाता है आपका चेन्नई तट, आपका चेन्नई तट ये वाला भाग है, ठीक है। तो ये पूरा भाग जो है बंगाल की खाड़ी के अंतर्गत आता है, तो इसलिए जो है यह अभ्यास चेन्नई तट पर बंगाल की खाड़ी में किया जा रहा। तो सहयोग काइजिन अभ्यास इंडिया और जापान के बीच में हो रहा। अगर बात करते हैं भारतीय तटरक्षक बल की स्थापना कब की गई थी, यानी आईसीजी इंडिया कोस्ट गार्ड की स्थापना कब की गई थी? तो 1 फरवरी 1977 को की गई थी। अगर आईसीजी की एक्ट कब आई थी तो एक्ट के बारे में बात करें तो यह आया था 1978 में। अगर इंडिया कोस्ट गार्ड के हेड यानी भारतीय तटरक्षक बल के हेड की बात करें तो कौन है वर्तमान में? तो राकेश पाल हैं। तो ये आप याद रखेंगे। एक बार प्रश्न फिर से रिवीजन करेंगे। भारत और जापान तटरक्षकों ने संयुक्त अभ्यास सहयोग काइजिन सहयोग काइजिन का आयोजन कहाँ पर किया है? तो चेन्नई में किया है। ये आप याद रखेंगे। सहयोग काइजन किसके बीच होता है? तो यह इंडिया और जापान के बीच। तो ये हमारा पहला प्रश्न पूरी एक्सप्लेनेशन के साथ समाप्त होता है। हम अपने सेकंड प्रश्न को देख लेते हैं।
दूसरा प्रश्न है, हाल ही में डीआरडीओ ने नई पीढ़ी की आकाश एनजी मिसाइल का सफल परीक्षण कहाँ किया है? एनजी का मतलब हो जाता है, पहले बता दें, न्यू जनरेशन, ठीक है, न्यू जनरेशन जो है इसका फुल फॉर्म होता है। तो आकाश क्या है? आकाश एक मिसाइल है। इसका सफल परीक्षण किसने किया है? तो डीआरडीओ ने किया है। और कहाँ पर किया है तो इसको देख लेते हैं। तो हमारा सबसे पहले देखते हैं कि डीआरडीओ ने नई पीढ़ी की आकाश एनजी मिसाइल का सफल परीक्षण कहाँ पर किया है, तो आपका सही जवाब हो जाएगा उड़ीसा में। अब इसके बारे में पूरी व्याख्या देखते हैं। तो आकाश एनजी यानी आकाश मिसाइल न्यू जनरेशन, यह किस प्रकार की मिसाइल है? तो सतह से हवा में मार करने वाले मिसाइल है। इसका सफल परीक्षण किसने किया है? तो डीआरडीओ ने किया है। डीआरडीओ का फुल फॉर्म होता है रक्षा अनुसंधान विकास संस्थान। अगर बात करें डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी, तो डीआरडीओ की स्थापना हुई थी 1 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन को। और इसका सफल परीक्षण, आकाश एनजी का सफल परीक्षण कहाँ किया गया है, किस स्थान पर? तो चांदीपुर उड़ीसा में किया गया है। तो चांदीपुर उड़ीसा में किया गया है। और इसी चांदीपुर के पास एक द्वीप है जिसका नाम है व्हीलर द्वीप। अब इसका नया नाम कर दिया गया है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप। तो इसी द्वीप पर जो है आकाश एनजी मिसाइल का सफल परीक्षण डीआरडीओ ने किया है, ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। अगर बात करें डीआरडीओ के वर्तमान हेड कौन है, तो डीआरडीओ के वर्तमान हेड हैं समीर कामत जी, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। एक बार प्रश्न फिर से देख लेते हैं। तो डीआरडीओ ने नई पीढ़ी की आकाश एनजी मिसाइल का सफल परीक्षण कहाँ पर किया है? उड़ीसा में। उड़ीसा के किस जगह पे? चांदीपुर में। अगर चांदीपुर के पास पूछे कौन सा द्वीप है, तो व्हीलर द्वीप है, जिसका नया नाम कर दिया गया है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, इसका नया नाम कर दिया गया है, ठीक है। तो डीआरडीओ के वर्तमान हेड कौन है? समीर कामत जी हैं। इसका ध्येय वाक्य क्या है? तो डीआरडीओ का क्वेश्चन पूछा जाता है कि डीआरडीओ का ध्येय वाक्य क्या है, तो इसका ध्येय वाक्य है वलस्यम मूलम विज्ञानम, ये आप याद रखेंगे। आज हम तीसरा प्रश्न देख लेते हैं। अब हाल ही में टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में डेढ़ सौ विकेट लेने वाले पहला गेंदबाज कौन बना है? तो डेढ़ सौ विकेट टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में लेने वाला पहला गेंदबाज कौन सा बन गया है? तो आपका सही जवाब हो जाएगा टिम साउदी, ठीक है। तो टिम साउदी जो है टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में डेढ़ सौ विकेट लेने वाले पहले फास्ट बॉलर बन गए हैं। इनके बारे में पूरी व्याख्या देख लेते हैं। तो टिम साउदी जो है कहाँ के प्लेयर हैं? तो ये फास्ट बॉलर कहाँ के हैं? न्यूजीलैंड के फास्ट बॉलर हैं। ये विश्व के पहले गेंदबाज बने हैं जिन्होंने, फास्ट गेंदबाज है जिन्होंने इंटरनेशनल टी ट्वेंटी में जो है डेढ़ सौ विकेट ले लिया है, और ये आप याद रखेंगे। और डेढ़ सौ विकेट जो है इन्होंने कितने मैचों में लिया है? तो एक सौ अट्ठारह मैचों में इन्होंने डेढ़ सौ विकेट लिया है। इनका एक सौ अठारहवां मैच किसके खिलाफ था? तो पाकिस्तान के खिलाफ जो है इनका एक सौ अठारहवां मैच था, और इन्होंने इसी मैच में जो है अपना डेढ़ सौ विकेट पूरा कर लिया है।
चौथा प्रश्न देख लेते हैं, हाल ही में ताइवान में राष्ट्रपति का चुनाव हुआ तो चुनाव किसने जीता है? तो हाल ही में राष्ट्रपति में सॉरी हाल ही में ताइवान में राष्ट्रपति पद का चुनाव किसने जीता है? तो आपका सही जवाब हो जाएगा लाई चिंग ते। लाई चिंग ते ये ताइवान के नए राष्ट्रपति बने हैं। इसके बारे में पूरी व्याख्या देख लेते हैं। तो ताइवान जो है किस द्वीप पर है? तो ये भी क्वेश्चन याद रखेंगे। ताइवान जो है ये फार्मोसा द्वीप पर है और अभी यहाँ पर राष्ट्रपति चुनाव हुआ है जिनमें कौन जीते हैं? तो लाई लाई चिंग ते जो है जीत गए हैं राष्ट्रपति का चुनाव ताइवान के और ये वर्तमान में जो है राष्ट्र ताइवान के नए राष्ट्रपति बन गए हैं। तो याद रखेंगे राष्ट्रपति के नए राष्ट्र सॉरी ताइवान के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? लाई चिंग ते बने हैं। इसके बाद अगर बात करें इनकी पार्टी का क्या नाम है तो डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी है और ये जो है चीन के हड़पने की नीति का विरोध करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, पांचवा प्रश्न हमारा, हाल ही में लैंड एडवेंचर श्रेणी में, ठीक है, तो हाल ही में लैंड एडवेंचर श्रेणी में तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो लैंड एडवेंचर श्रेणी में तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो आपका सही जवाब हो जाएगा सविता कंसवाल को। अब पूरे ऑप्शन के बारे में व्याख्या देख लेते हैं क्योंकि सभी ऑप्शन जो है इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले देखते हैं तेनजिंग नोर्गे साहसिक अवार्ड। यह अवार्ड स्टार्ट कब हुआ था, मतलब इस अवार्ड को देना कब से शुरू किया गया था? तो उन्नीस सौ तिरानवे से चौरानवे के बीच में। तेनजिंग नोर्गे के अंतर्गत जो है कितनी राशि के, मतलब इस अवार्ड के अंतर्गत कितनी राशि दी जाती है? तो पंद्रह लाख दी जाती है। जैसे भारत में अर्जुन पुरस्कार के तहत जो है पंद्रह लाख रुपए दिया जाता है, उसी प्रकार से तेनजिंग नोर्गे साहसिक अवार्ड में भी पंद्रह लाख रुपए दिया जाता है और इस पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ तिरानवे से चौरानवे के बीच हुई थी। अभी जो हाल ही में तेनजिंग नोर्गे साहसिक अवार्ड तीन लोगों को दिया गया था, ठीक है, किसे किसे दिया गया है तो सबसे पहले देख लेते हैं। तो दिया गया है स्वर्गीय सविता कंसवाल जी को, तुलसी चैतन्य को, अंशु कुमार तिवारी को। तो इन तीन लोगों को जो है तेनजिंग नोर्गे साहसिक अवार्ड दिया गया है, लेकिन इन तीनों को जो है अलग-अलग क्षेत्रों में दिया गया है क्योंकि ये तीनों जो है अलग-अलग क्षेत्र से संबंधित हैं। तो ध्यान से देखेंगे क्योंकि जो है थोड़ा सा एक बार क्लियर कर देते हैं सब, तब बताते हैं। तो देखेंगे स्वर्गीय सविता कंसवाल जी को किस क्षेत्र में दिया गया है, तो इन्हें दिया गया है लैंड लैंड एडवेंचर के लिए। और तुलसी चैतन्य जी को किस क्षेत्र में दिया गया है, तो इन्हें दिया गया है वाटर एडवेंचर के लिए। और अंशु कुमार तिवारी जी को दिया गया है एयर एडवेंचर के लिए। कैसे याद करेंगे, तो स्वर्गीय सविता कंसवाल यानी कि स्वर्गीय इनकी डेथ हो चुकी है, तो जब कोई मर जाता है तो कहाँ पर जाता है, भूमि में मिल जाता है, ठीक है। तो स्वर्गीय को लैंड से कनेक्ट करेंगे, याद हो जाएगा।
और नेक्स्ट हो जाता है तुलसी चैतन्य। तुलसी को कैसे याद करेंगे, क्योंकि तुलसी के पेड़ को पानी देना पड़ता है डेली, तो इस प्रकार से इसको कनेक्ट कर लेंगे। आपका हो जाता है अंशु कुमार तिवारी, तो आज से अंशु, आज से एयर, ऐसे कुछ ए एस का मैच कर लें, ठीक है, तो याद हो जाएगा। तो अंशु कुमार तिवारी को एयर एडवेंचर में, तुलसी चैतन्य को वाटर एडवेंचर में और स्वर्गीय सविता कंसवाल जी को लैंड एडवेंचर में जो है तेंजिंग नोर्गे साहसिक अवार्ड दिया गया है। अब देख लेते हैं कि ये तेंजिंग नोर्गे अवार्ड जो है किससे संबंधित है, यानी कि यह कब शुरू किया गया था, मतलब इनके नाम पर क्यों दिया जाता है, क्योंकि उन्नीस सौ तिरपन में तेंजिंग नोर्गे और एडमंड हिलेरी माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले प्रथम व्यक्ति थे, तो इन्हीं की याद में जो है तेंजिंग नोर्गे अवार्ड जो है हर साल दिया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। छठा प्रश्न है, हाल ही में फसल कटाई त्यौहार लोहड़ी का आयोजन कहाँ हुआ है? तो फसल कटाई का एक त्यौहार है जिसका नाम लोहड़ी है। लोहड़ी को कहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है? तो आपका सही जवाब हो जाएगा पंजाब और हरियाणा में, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। इसके बारे में पूरी व्याख्या देख लेते हैं। मकर संक्रांति, मकर संक्रांति को जो है विभिन्न राज्यों में जो है अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग नाम से जाना जाता है। यह सेलिब्रेट कब किया जाता है? तो 14 और 15 जनवरी को। इस कंडीशन में जो है सूर्य जो है दक्षिणी गोलार्ध से उत्तरी गोलार्ध की ओर अग्रसर होता है, यानी सर्दी से गर्मी आने वाली होती है। मान लीजिए मैं थोड़ा सा इस पर आपको एक्सप्लेनेशन दूंगा। ये मान लीजिए आपका पृथ्वी हो जाता है और पृथ्वी पर आप सभी को पता है कि तीन महत्वपूर्ण काल्पनिक रेखाएं हैं, ठीक है। तो ये आपका बीच का हो जाता है आपका भूमध्य रेखा, या इसे इक्वेटर, इक्वेटर भी कहते हैं। और नेक्स्ट का आपका हो जाता है कर्क रेखा, और नीचे आपका हो जाता है मकर रेखा, ठीक है। तो नीचे मकर रेखा हो जाता है। तो सूर्य आपका यहाँ पे होता है, ठीक है। तो इस कंडीशन में जो है तीनों रेखाओं पर जो है बराबर दिन रात समान होता है। लेकिन सूर्य जो है मकर संक्रांति की कंडीशन में जो है सूर्य कहाँ पर होता है? तो सूर्य आपका होता है यहाँ पे, ठीक है, यानी कर्क रेखा पे, ठीक है। तो दक्षिणी गोलार्ध के टाइप जो है आपका सूर्य होता है। लेकिन जैसे 15 जनवरी होता है तो धीरे धीरे सूर्य अब जो है उत्तरी गोलार्ध की ओर ऐसे बढ़ना शुरू कर देता है, ठीक है। तो ये आप याद रखें। तो इस कंडीशन में क्या होता है, हमारे यहाँ पे सर्दी होती है तो धीरे धीरे अब जो है गर्मी आना स्टार्ट हो जाएगी। तो इसलिए जो है मकर संक्रांति को सेलिब्रेट करते हैं पंद्रह से चौदह से पंद्रह जनवरी के बीच। इस कंडीशन में सूर्य दक्षिणी यानी ये दक्षिणी गोलार्ध से जो है उत्तर गोलार्ध की ओर अग्रसर होता है, यानी सर्दी से अब गर्मी आने वाली है। और गुजरात में जो है इसे क्लियर कर देता हूँ एक बार। गुजरात में जो है मकर संक्रांति को क्या बोलते हैं, उत्तरायण बोलते हैं, और यहाँ पर पतंग महोत्सव का भी आयोजन किया जाता है। पंजाब और हरियाणा में इसे फसल कटाई के दौरान इसे क्या बोलते हैं, लोहड़ी बोलते हैं। उत्तर प्रदेश और बिहार में क्या बोलते हैं, खिचड़ी बोलते हैं। और कुछ राज्य में देख लेते हैं, जैसे असम में क्या बोलते हैं, तो असम में बिहू बोलते हैं, तमिलनाडु में पोंगल बोलते हैं, केरल में जो है ओणम और मकर विलक्कू दोनों बोलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। आज का हमारा सातवां प्रश्न है, हाल ही में दूसरा अंतर्राष्ट्रीय आयुष सम्मेलन, दूसरा अंतर्राष्ट्रीय आयुष सम्मेलन कहाँ प्रारंभ हुआ है? तो आपका सही जवाब हो जाएगा दुबई में। ऑप्शन सी सही ठीक सही हो जाएगा। व्याख्या देख लेते हैं। तो इंटरनेशनल आयुष सम्मेलन दूसरे क्रम का कहाँ पर आयोजन किया जा रहा है? यूएई के दुबई शहर के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में। इसका आयोजन कौन करवा रहा है? तो भारत सॉरी विज्ञान भारत मंच और आयुष मंत्रालय मिलकर जो है इस सम्मेलन का आयोजन करवा रहे हैं। तो आप याद रखेंगे कहाँ पर? दुबई में आयोजन करवाया जा रहा है दूसरा अंतर्राष्ट्रीय आयुष सम्मेलन के समारोह का। अब देख लेते हैं कि आयुष का फुल फॉर्म क्या होता है। तो आयुष का फुल फॉर्म होता है A for Ayurveda, Y for yoga, U for Unani, S for Siddha और एच फॉर होम्योपैथी। ये होता है आयुष का फुल फॉर्म। अब की बार थीम क्या रखा गया है? तो थीम रखा गया है गैर संचारी रोग आयुष से रोकथाम करें। तो इसकी यह थीम हो जाती है। और आयुष मंत्री वर्तमान में कौन है? तो सर्वानंद सोनोवाल जी हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं, आठवां प्रश्न है, हाल ही में मिशन साठ हजार प्रारंभ करने की घोषणा किसने करी है? तो मिशन साठ हजार प्रारंभ करने की घोषणा किसने करी है? तो हरियाणा ने करी है। अब देख लेते हैं इसके बारे में व्याख्या। मिशन साठ हजार या कहाँ पर शुरू किया गया है यह योजना? तो हरियाणा में शुरू किया गया है, यानी कि इसमें साठ हजार युवाओं को जॉब मिलने वाला है। तो हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन है? मनोहर लाल खट्टर जी ने मिशन साठ हजार की शुरुआत करी है। इसमें जो है साठ हजार युवाओं को रोजगार मिलने वाला है। इसके लिए पात्रता क्या होनी चाहिए? तो इस योजना का लाभ उठाने के लिए पात्रता होना चाहिए कि one point eight one point eight lakh से कम परिवार की वार्षिक आयु हो, तभी आपको इन साठ हजार रोजगार में आप सभी को मतलब हक मिल सकता है। ठीक है, यानी कि आपके परिवार की वार्षिक आय कितनी होनी चाहिए? एक लाख अस्सी हज़ार से कम होनी चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। नौवां प्रश्न हमारा, हाल ही में पर्यावरण वन और वन सॉरी हाल ही में पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने जलवायु सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया है? तो पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने जलवायु सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ पर किया है? तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, कहाँ पर? मुंबई में। अब इसके बारे में पूरी व्याख्या देख लेते हैं। तो जलवायु सम्मेलन 2024 इसका आयोजन जो है कौन करवा रहे हैं? तो पर्यावरण मंत्रालय इसका आयोजन करवा रहा है, जो कि वर्तमान में पर्यावरण मंत्री की बात करें कौन है? तो डॉक्टर भूपेंद्र यादव हैं। अगर इसमें संस्था कौन सा योगदान कर रही है? तो ग्रीन क्लाइमेट फंड और यूएनडीपी इंडिया। तो इसमें दो संस्था सम्मेलन में आयोजन करवा रही है। और मंत्रालय का बात करें तो इसमें पर्यावरण मंत्रालय साथ है और संस्था दो संस्था है, एक तो ग्रीन क्लाइमेट फंड है, दूसरा यूएन डीपी इंडिया है। और इसका आयोजन कहाँ पर करवाया जा रहा है? तो मुंबई महाराष्ट्र में। और इसकी थीम क्या रखी गई है? तो इस बार थीम रखी गई है भारत के लिए हरित परिवर्तन को डिकोड करना। यानी कि आप सभी को पता है कि भारत जब से अपना फोकस किस पर कर रहा है, तो नेट जीरो उत्सर्जन पर भारत अपना फोकस कर रहा है, क्योंकि भारत ने लक्ष्य रखा है 2070 तक जो है नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन का, ठीक है। और पूरे विश्व ने कब तक रखा है? तो 2050 तक पूरे विश्व ने नेट जीरो कार्बन का उत्सर्जन का लक्ष्य रखा है, जबकि भारत ने 2070 तक रखा है। ये आप याद रखेंगे। तो एक बार प्रश्न फिर से रिवीजन करेंगे। तो जलवायु सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ पर किया जा रहा है? तो मुंबई में किया जा रहा है। आज का आखिरी प्रश्न देख लेते हैं। तो पहला मल्टी स्पोर्ट्स बीच गेम, अब अभी आप सबको पता है कि कुछ दिनों पहले जो है मल्टी स्पोर्ट्स बीच गेम का शुभारंभ किया गया था और इसका अभी हाल ही में समापन किया गया है, तो इसके बारे में आप पढ़ लेते हैं हम सब। तो पहला मल्टी स्पोर्ट्स बीच गेम का समग्र चैंपियन कौन सा राज्य बना है? तो कौन सा राज्य जो है मल्टी स्पोर्ट्स बीच गेम का समग्र चैंपियन बना है? तो आपका सही जवाब हो जाएगा मध्य प्रदेश, ठीक है। तो मध्य प्रदेश इसमें पहले स्थान पर है। अब इसके बारे में पूरी व्याख्या देख लेते हैं। तो पहला पहला मल्टी स्पोर्ट्स बीच गेम्स, इसका होस्ट कौन कहाँ पर हो रहा था? इसका इसका होस्ट किया जा रहा था दीव यानी गुजरात के पास। और किस दीव किस बीच पर? तो घोघला बीच पर जो है पहला मल्टी स्पोर्ट्स बीच गेम का आयोजन किया जा रहा था। इसमें जो है पहला रैंक किस राज्य का है? तो मध्य प्रदेश का पहला स्थान है। इसमें मध्य प्रदेश ने सात गोल्ड और कुल अट्ठाईस पदक जीते हैं। और इसका समापन कहाँ पर किया गया है? तो समापन भी गुजरात के पास। समापन कहाँ पर किया गया है? तो I N S Khukri के पास इसका समापन किया गया है। तो स्टूडेंट इस प्रकार से हमारे दस क्वेश्चन जो कि आज के करंट अफेयर क्वेश्चन थे Kumar Gaurav sir के, इसको मैंने पूरी व्याख्या के साथ समाप्त कर दिया है। तो चलिए अब शुरू करते हैं अपने फोर्टी क्वेश्चन, जल्दी जल्दी देख लेते हैं। एक बार देख लेते हैं कितने मिनट की वीडियो बनी है। तो सोलह मिनट की वीडियो बनी है। कोशिश करेंगे कि चौदह मिनट में जो है पूरा करंट अफेयर क्वेश्चन समाप्त कर दें, जो कि थोड़ा पुराना है और रिवीजन करना भी बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए, डायरेक्ट प्रश्न पे आते हैं। तो मैं प्रश्न है पहला, मेरा बिल मेरा अधिकार योजना किस राज्य ने शुरू किया है? तो यह शुरू किया गया है असम, गुजरात, हरियाणा, इन सभी जगहों पे जो है मेरा बिल मेरा अधिकार योजना शुरू किया गया है, ये आप याद रखेंगे। नेक्स्ट देख लेते हैं, कंपाला मंत्री स्तरीय घोषणा का संबंध किस किस देश से है? तो आपका सही जवाब हो जाएगा युगांडा से। प्रश्न देखेंगे क्योंकि इसमें व्याख्या देना नहीं है, नहीं तो ये दो घंटे की वीडियो बन जाएगी। खुफिया जानकारी एकत्र करने के लिए एआई आधारित ओरन विमान किसने लॉन्च किया है? तो खुफिया जानकारी एकत्र करने के लिए ओरन विमान लॉन्च किया है इजराइल ने। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, हाल ही में चंद्रयान थर्ड ने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर किसकी पुष्टि करी है? तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, सल्फर के बारे में, ठीक है। पांचवा प्रश्न देख लेते हैं। पांचवा प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य के भदरवाह राजमा और रामबन सुलई शहद को जीआई टैग दिया गया है? तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, जम्मू कश्मीर के बारे में। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, हमारा छठवां प्रश्न है, मछुआरों की सुरक्षा के लिए नभमित्र उपकरण का विकास किसने किया है? तो मछुआरों की सुरक्षा के लिए नभमित्र उपकरण का विकास किया गया है इसरो के द्वारा। ठीक है, आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। सतवां प्रश्न देख लेते हैं, विश्व संस्कृति दिवस 2023 हाल ही में कब मनाया गया? तो विश्व संस्कृति दिवस 2023 कब मनाया गया है? तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी। थोड़ा आराम से पढ़ते हैं ताकि आप लोग अपना गेस भी कर सके कि कौन सा जवाब सही है। आठवां प्रश्न देख लेते हैं, मुंबई में लॉन्च होने वाला प्रोजेक्ट सेवेंटी ए का सातवां और अंतिम स्टील्थ युद्धपोत कौन सा है? तो बताएं आपका सही जवाब क्या हो जाएगा। तो मुंबई में लॉन्च होने वाला प्रोजेक्ट सेवेंटी ए का सातवां और अंतिम स्टील्थ युद्धपोत कौन सा है? तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए महेंद्र गिरी। नेक्स्ट प्रश्न हमारा है, नौवां प्रश्न है, किस देश में मूल निवासियों को संविधान में अधिकार देने हेतु ऐतिहासिक राष्ट्रीय जनमत संग्रह वॉइस टू पार्लियामेंट किया जाएगा? तो किस देश में मूल निवासियों को संविधान में अधिकार देने हेतु ऐतिहासिक राष्ट्रीय जनमत संग्रह वॉइस टू पार्लियामेंट किया जाएगा? आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए ऑस्ट्रेलिया में। दसवां प्रश्न है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस राज्य के सीएम एन टी रामाराव की स्मृति में सौ रुपये का सिक्का जारी किया है? तो ये किस राज्य के सीएम हैं एन टी रामाराव, इनकी स्मृति में सौ रुपये का सिक्का जारी किया गया है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा। तो इनका संबंध हो जाता है, बताएं किस राज्य से हैं? तो सही है जवाब आपका ए, ऑप्शन ए आंध्र प्रदेश के। ग्यारहवां प्रश्न है, हाल ही में मिस दीवा यूनिवर्स 2023 कौन बनी है? तो हाल ही में मिस दीवा यूनिवर्स 2023 कौन बनी है? तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? आलिया भट्ट, बिल्कुल सही जवाब। गलत जवाब ये आपका सही होगा, ठीक है, श्वेता शारदा। हमेशा एक्टर्स पे मत जाया करो, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, बारहवां प्रश्न है हमारा, ज्यूरिख डायमंड लीग 2023 में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता है? तो ज्यूरिख डायमंड लीग में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण, रजत, कांस्य या इनमें से कोई नहीं? तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी रजत पदक। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, हाँ ठीक है, रजत पदक है। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, किस भारतीय को किस भारतीय को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? तो किस भारतीय को रेमन मैग्सेसे अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो आपका सही जवाब हो जाएगा डॉक्टर रवि कन्नन जी को। चौदहवां प्रश्न है, हाल ही में रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो आपके ऑप्शन इस प्रकार से हैं, तो आपका सही जवाब बताएं कि रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो जया वर्मा सिन्हा बनी है।
पंद्रहवां प्रश्न है, केंद्र सरकार ने एक राष्ट्र एक चुनाव की संभावना तलाशने के लिए किसकी अध्यक्षता में समिति का गठन किया था? तो केंद्र सरकार ने एक राष्ट्र यानी कि एक देश है तो एक ही चुनाव होना चाहिए, तो इस प्रकार की संभावना को तलाश, तलाशने के लिए किसकी अध्यक्षता में एक समिति बनाई गई थी? ऋतुराज अवस्थी, रामनाथ कोविंद, प्रहलाद जोशी या रंजन गोगोई। तो आपका सही जवाब हो जाएगा पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की समिति की अध्यक्षता में। सोलहवां प्रश्न हमारा, केंद्र सरकार ने किस माह को छठा राष्ट्रीय पोषण माह घोषित किया है? तो आपको बताना है, सोलहवां प्रश्न है, केंद्र सरकार ने किस माह को छठा पोषण माह घोषित किया है? तो आपका सही जवाब हो जाएगा सितंबर माह को। सत्रहवां प्रश्न देख लेते हैं, इसरो ने किस रॉकेट से आदित्य एल वन का सफल परीक्षण किया है? तो इसरो के द्वारा जो है आदित्य एल वन यह, यह किस प्रकार का, यह किसके लिए मिशन है? तो यह सूर्य के लिए मिशन है, तो ये आप याद रखेंगे, ठीक है। तो इसरो ने किस रॉकेट से आदित्य एल वन का सफल परीक्षण किया है? तो सात से सूर्य, सात से सत्तावन, ऐसे रिलेट करेंगे, हमें याद करने से मतलब है कि किसी प्रकार से याद हो जाए। सात से सूर्य, सात से सत्तावन, तो आपका P S L V C fifty seven. Next देख लेते हैं, अठारहवां प्रश्न है हमारा, हाल ही में भारतीय मूल के अर्थशास्त्री थर्मन शनमुगरत्ना, तो ये कहाँ के हैं? तो ये भारतीय मूल के अर्थशास्त्री हैं जिनका नाम है थर्मन शनमुगरत्ना, किस देश के राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो आपको बताना है इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। अठारहवें प्रश्न का सही जवाब बताएं क्या हो जाएगा? तो सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। उन्नीसवां प्रश्न देख लेते हैं, किस अमेरिकी राज्य ने अक्टूबर माह को हिंदू हेरिटेज मंथ घोषित किया है? तो किस अमेरिकी राज्य ने अक्टूबर माह को हिंदू हेरिटेज मंथ घोषित किया है? शिकागो, कैलिफोर्निया, जॉर्जिया या अलास्का? तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, किस भारतीय को वर्ल्ड इनोवेशन अवार्ड मिला है? तो किस भारतीय को वर्ल्ड इनोवेशन अवार्ड मिला है? तो आपको बताना है डॉक्टर रवि कन्नन, राज चेट्टी, शांता तोथम या निर्वाण सोमानी। तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, इक्कीसवां प्रश्न है, किसे भारतीय फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान के अध्यक्ष पद पर नियुक्त किया गया है? तो किसे भारतीय फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान के अध्यक्ष पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। बाईसवां प्रश्न है, एक सौ बत्तीसवें डूरंड कप 2023 की विजेता टीम कौन बनी है? आपको बताना है डूरंड कप की एक सौ बत्तीसवीं विजेता टीम कौन सी है? तो आपका सही जवाब हो जाएगा मोहन बगान। और उप विजेता कौन बनी है? तो उप विजेता आपकी बनी है ईस्ट बंगाल। नेक्स्ट आपका विश्व का पहला पोर्टेबल हॉस्पिटल आरोग्य मैत्री क्यूब कहाँ लॉन्च किया गया है? तो विश्व का पहला पोर्टेबल यानी कि ये छोटा सा बॉक्स होगा और इसको जब खोलेंगे तो एक बड़ा सा हॉस्पिटल बन, बन जाएगा, ठीक है। तो इसे कहते हैं पोर्टेबल हॉस्पिटल, जिसका क्या नाम है? तो आरोग्य मैत्री क्यूब। इसे कहाँ पर लॉन्च किया गया है? जैसे आपको कहीं पर दुर्घटना हो जाती है, कोई भूकंप आ जाता है, कहीं पे लैंडस्लाइड हो जाता है, तो इस प्रकार की, या कहीं पे जो है युद्ध हो जाता है, तो इस कंडीशन में जो है इस पोर्टेबल हॉस्पिटल का उपयोग अच्छी तरह से किया जा सकता है। तो इसका नाम रखा गया आरोग्य मैत्री क्यूब। इसे कहाँ पर लॉन्च किया गया है तो आपको बताना है। तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी।
चौबीसवां प्रश्न है हमारा, अमेरिकी कंपनी कॉर्निंग इंक भारत की पहली गोरिल्ला ग्लास मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी कहाँ स्थापित करेगा? तो अमेरिका की कौन सी कंपनी है? कॉर्निंग इंक। यह भारत की पहली गोरिल्ला ग्लास मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी कहाँ पर स्थापित करने वाला है? तो आपको बताना है। चौबीसवें नंबर का प्रश्न का सही जवाब आप बताएं क्या हो जाएगा? तो इसका सही जवाब हो जाएगा तेलंगाना में। पच्चीसवां प्रश्न है, हाल ही में जलवायु अनुकूल कृषि पर जी ट्वेंटी तकनीकी कार्यशाला कहाँ प्रारंभ हुई? तो जलवायु अनुकूल कृषि पर जी ट्वेंटी तकनीकी कार्यशाला कहाँ पर प्रारंभ की गई है, इसको आपको बताना है। तो आपके पच्चीसवें प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। छब्बीसवां प्रश्न है, किस देश के वैज्ञानिकों ने पहली बार बादलों में माइक्रोप्लास्टिक, ठीक है, तो बादलों में पहली बार माइक्रोप्लास्टिक की खोज किस किस देश के वैज्ञानिकों ने करी है? तो आपका सही जवाब बताएं क्या हो जाएगा। छब्बीस नंबर के लिए सही हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। सत्ताईसवां प्रश्न हमारा, हाल ही में एनसीईआरटी ने किसके सहयोग से स्वास्थ्य पर आधारित let's move forwards forward comic book जारी करी है? तो एनसीईआरटी ने किसके सहयोग से स्वास्थ्य पर आधारित let's move forward comic book जारी करी है? तो किसके सहयोग से? तो आपको बताना है। सत्ताईसवें प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, यूनेस्को के द्वारा। नेक्स्ट देख लेते हैं, केंद्रीय शिक्षा मंत्री, तो केंद्रीय शिक्षा मंत्री कौन है? धर्मेंद्र प्रधान जी हैं, ये आप याद रखेंगे। केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने डीम्ड यूनिवर्सिटी का दर्जा प्रदान किया है। तो डीम्ड यूनिवर्सिटी का दर्जा किसने प्रदान किया है प्रदान किया है और किसे प्रदान किया गया है? तो किस यूनिवर्सिटी को, तो आपको ये बताना है। और केंद्रीय शिक्षा मंत्री वर्तमान में कौन है? तो धर्मेंद्र प्रधान जी हैं। तो अट्ठाईसवें नंबर के लिए आपका सही जवाब हो जाएगा एनसीईआरटी। उनतीसवां प्रश्न है, हाल ही में पारंपरिक चिकित्सा पर गुजरात घोषणा पत्र किसने जारी किया है? तो गुजरात घोषणा पत्र किसने जारी किया है, किस पर? पारंपरिक चिकित्सा पर। तो इसका सही जवाब हो जाएगा डब्ल्यू एच ओ यानी world health organisation, option A सही हो जाएगा। तीसवां प्रश्न देख लेते हैं, दुनिया के पहले A I anti drone system इंद्रजाल का हाल ही में कहाँ पर अनावरण किया गया है? दुनिया के पहले A I anti drone system इंद्रजाल का कहाँ पर पहली बार अनावरण किया गया है? आपका तीसवें नंबर का सही जवाब बताएं क्या हो जाएगा? तो आपका सही जवाब हो जाएगा हैदराबाद में। इकतीसवां प्रश्न है, हाल ही में शिक्षा मंत्रालय और कौशल विकास मंत्रालय ने किसके किसके साथ साझेदारी करी है? तो शिक्षा मंत्रालय और कौशल विकास मंत्रालय ने किसके साथ साझेदारी करी है? माइक्रोसॉफ्ट, मेटा, अमेजन या गूगल? तो आपका सही जवाब हो जाएगा मेटा के साथ। बत्तीसवां प्रश्न है, लगातार दस बार इटालियन ग्रांड प्रिक्स जीतने का विश्व रिकॉर्ड किसने बताया बनाया है? तो दस बार इटालियन ग्रैंड प्रिक्स जीतने का विश्व रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो आपको सही जवाब बताना है तीस बत्तीसवें नंबर का। तो इसका सही जवाब हो जाएगा मैक्स वेरस्टेपन।
तैंतीसवां प्रश्न है हमारा, हाल ही में मूडीज इन्वेस्टर्स समिट ने सर्विस ने भारत की विकास दर कितनी अनुमानित करी है? तो भारत की विकास दर किसके अनुसार जो है अनुमानित की गई है? तो मूडीज इन्वेस्टर्स सर्विस के द्वारा जो है भारत की विकास दर कितनी बताई गई है? तो सिक्स पॉइंट सेवन प्रतिशत। चौंतीसवां प्रश्न है, हाल ही में नैसकॉम के चेयरपर्सन पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो नैसकॉम के चेयरपर्सन पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब बताएं क्या हो जाएगा? चौंतीसवें नंबर का प्रश्न हो जाएगा आपका सही ऑप्शन डी राजेश नाम्बियार। पैंतीसवां प्रश्न, हाल ही में बीसवां आसियान शिखर सम्मेलन सॉरी हाल ही में बीसवां आसियान भारत शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ है? तो इसका सही जवाब बताएं क्या हो जाएगा? तो बीसवां आसियान भारत शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया है? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए जकार्ता, यानी कि इंडोनेशिया की राजधानी है। छत्तीसवां प्रश्न हमारा, जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत roots and routes past present and continuous प्रदर्शनी कहाँ आयोजित हुई? तो जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत roots and routes past present and continuous प्रदर्शनी कहाँ पर प्रारंभ हुई है? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? छत्तीसवें का सही जवाब हो जाएगा नई दिल्ली। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, इंटरनेशनल स्पोर्ट्स फेडरेशन समिति के सदस्य के रूप में चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन हैं? तो इंटरनेशनल स्पोर्ट्स फेडरेशन समिति के सदस्य के रूप में चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन हैं? तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए लोकेश सूजी। अड़तीसवां प्रश्न, हाल ही में देश के पहले सौर शहर का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो देश का पहला सौर शहर कौन सा है? नागदा, इंदौर, सांची, उज्जैन। तो आपका सही जवाब हो जाएगा सांची। सेकेंड लास्ट प्रश्न है, पहला अंतर्राष्ट्रीय पुलिस सहयोग दिवस कब मनाया जाता है? यानी कि इंटरपोल की स्थापना इस तारीख को की गई थी, तो इसी के उपलक्ष्य में जो है पहला अंतर्राष्ट्रीय पुलिस सहयोग ये पहली बार सेलिब्रेट किया गया है सात दिसंबर को, आठ दिसंबर को, नौ दिसंबर को या दस दिसंबर को। तो बताइए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए। लास्ट प्रश्न है, हांगझो एशियाई खेलों में भारतीय दल का ऑफिशियल स्पॉन्सर, तो आपको बताना है, सॉरी एक सेकेंड, हांगझो एशियाई खेलों में भारतीय दल का ऑफिशियल स्पॉन्सर किसे बनाया गया है? यानी कि जो प्रचार उचार करने के लिए जो कंपनी ले लेती है कि हाँ हम जो है इस गेम के लिए हम खुद प्रचार करने वाले हैं, तो इस प्रकार से जो है बताइए हांगझो एशियाई खेलों में भारतीय दल का ऑफिशियल स्पॉन्सर किसे बनाया गया है? रिलायंस जियो, अमूल, बायजूस या पतंजलि। तो बताएं आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? तो आपका सही जवाब बताएं क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा अमूल, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। तो स्टूडेंट इस प्रकार से हमने फोर्टी क्वेश्चन और साथ में जो है दस आज के करंट अफेयर महत्वपूर्ण प्रश्न भी कंप्लीट कर लिए हैं पूरी व्याख्या के साथ। तो स्टूडेंट मेहनत लगती है, तो आप सभी से बस इतनी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करें, लाइक करें या ना करें बट शेयर कर दिया करें, ठीक है। तो चलिए कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए आप सभी को ध्यान रखें। थोड़ा सा काम की वजह से हमें जाना पड़ रहा है, अगर कोशिश करेंगे तो एक वीडियो और डाल सकें।
ठीक है, तो अगर आप सभी को इसका पीडीएफ भी चाहिए तो आप ज़रूर जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और मैं टेलीग्राम लिंक दे दूंगा, आप वहां से इसका पीडीएफ डाउनलोड कर लेंगे। एक बार खुद से रिवीजन जरूर करें, क्योंकि मैं कंटिन्यूअस ये जो है एक हफ्ते तक कुछ पुराने क्वेश्चनों का रिवीजन करवाता रहूँगा, ताकि आपका आधे घंटे में 50 से 60 क्वेश्चन डेली कंप्लीट होता रहे। ठीक है, तो चलिए कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए आप सभी अपना ध्यान रखें। एक बार फिर से आप सभी को प्यारा सा जय हिंद, जय भारत।